मुद्दा क्या है जिस पर बीजेपी चुनाव लड़ रही है?
चुनाव भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के बल लड़ती है, जनता के बल लड़ती है और विकास के बल लड़ती है। जो माननीय हमारे मुख्यमंत्री, पूर्व माननीय वर्तमान मुख्यमंत्री ने इतना विकास मध्य प्रदेश में किया है कि हमें कोई चिंता नहीं है। विकास को जनता वोट देती है, जनता अपना हित और अनहित खुद समझती है। यहाँ विकास इतना हुआ बुधनी नगर में, बुधनी विधानसभा में कि आप खुद देख रहे होंगे, यहाँ लाखों करोड़ों के रोड, करोड़ों के घाट, बेरोजगार की कोई समस्या नहीं, दो दो फैक्ट्रियां, मेडिकल कॉलेज, इतना विकास हुआ है कि पूरे मध्य प्रदेश में माननीय मुख्यमंत्री जी ने, शिवराज जी ने और डॉक्टर मोहन यादव जो अभी लगातार करते आ रहे हैं। हम विकास के बल चुनाव लड़ते हैं, भारतीय जनता पार्टी विकास और कार्यकर्ता के बल चुनाव लड़ती है, ना कि चिल्लाने और हवा बनाने से कुछ नहीं होता।
ठीक, हवा बनाने से कुछ नहीं होता, लेकिन इस पर रिएक्शन ले लेते हैं, उसके बाद फिर एक बड़े सवाल के साथ मैं आ रहा हूं आपके बीच।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री पूरे मध्य प्रदेश के साढ़े आठ करोड़ जनता के मुख्यमंत्री हैं। दूसरी बात, जो यहाँ से प्रत्याशी हैं भाजपा से, मैं उनसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि क्या पाँच साल के कार्यकाल में उनने एक भी कोई काम किया जनता के हितेश में? एक।
जनता बताएगी, जनता बताएगी, जनता बताएगी। अब सबसे बड़ी बात है, मुद्दों की अगर हम बात कर रहे हैं, शिवराज सिंह चौहान यहां से छह बार विधायक रहे, मध्य प्रदेश के कई सालों तक मुख्यमंत्री रहे, लेकिन इस बार शिवराज सिंह चौहान नहीं है, तो क्या उनकी कमी जनता को खल रही है? क्या कार्तिकेय चौहान जो यहां पर रमाकांत भार्गव के साथ खड़े होकर जनता का आशीर्वाद लेना चाह रहे हैं, क्या उस कमी को दूर कर पा रहे हैं? जनता से पूछने की कोशिश करते हैं। बताइए, क्या शिवराज सिंह चौहान की कमी खल रही है?
शिवराज सिंह चौहान शिवराज सिंह चौहान की कोई कमी नहीं है।
कोई कमी नहीं है।
रमाकांत भार्गव ठीक है, हा?
हाँ ठीक है, ठीक।
और rajkumarpatel के बारे में क्या कहेंगे?
देखिए, मैं जनता जितनी भी यहाँ पर खड़ी है, मुद्दों पे जो बातें हो रही हैं बराबर है, पर जो विकास आपको दिख रहा है वो विकास के जो पत्थर बन लगे हुए हैं वो काले पड़े हुए हैं, ये आप लोग सब देख रहे हो। मैं ना कांग्रेस का सपोर्टर हूँ ना बीजेपी का।
भारतीय जनता पार्टी का विकास अखबार के विज्ञापन में है, शिलान्यास के पत्थर में है और माइक की घोषणा, ये करूंगा वो करवाएंगे, बाकी तुम देख के नहीं आए।
पूछ रहे हैं, पूछ रहे हैं, पूछ रहे हैं, पूछ रहे हैं। महिलाएं भी हमारे साथ, क्योंकि विकास की अगर बात होती है तो महिला और घर से जुड़ा हुआ भी मुद्दा बनता है।
हाँ सर, छोटी छोटी बच्चों की इज्जत नहीं है आजकल तो, कोई भी बोलते हैं हम फांसी देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, क्या है
बुधनी में विकास कितना हुआ?
हमें नहीं कुछ नहीं पता। हम तो
बुधनी में कुछ नहीं हुआ, पत्थर के अलावा कुछ नहीं हुआ। बाहर अंदर बस्ती में जाओगे एक सारे कच्चे मकान हैं, घाट भी साफ सुथरे नहीं रहते, गौ माता सड़क पे फिर रही है।
गौ माता सड़क पर फिर रही है। और जब हम यहां पर आए बुधनी में तो जानने की कोशिश की मुद्दे क्या हैं, तो वहां पर एक सबसे बड़ा सवाल ये आया कि पशुओं से लोग परेशान हैं। इसका जवाब ले लेते हैं, बीजेपी के नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
आपने सुना जनता क्या कह रही है?
देखिए विवेक जी, गौ माता के विषय में तो पूरा देश गौ माता की पूजा करता है और हमारे हिंदू धर्म में गौ माता की पूजा की जाती है और पूरा देश गौ माता का सम्मान करने के लिए तत्पर है। माननीय मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मोहन यादव ने भी गौ मा गौशालाएँ कितनी खोल दी ये तो आपको भी मालूम है। और अभी पिछले कुछ दिनों ही पहले गौशाला के विषय में बड़ा निर्णय लिया है। हम गौ के सेवक हैं, पूरा देश गौ का सेवक है।
लेकिन लोग कह रहे हैं कि पत्थर लगा दिए गए, लेकिन विकास हुआ नहीं, पत्थर काले पड़ रहे हैं।
मेरे को तो बोलने की जरूरत नहीं पड़ रही, वो खुद कह रहे हैं कि पत्थर लगा दिए तो विकास तो हुआ ना, विकास ही हुआ ना, पत्थर लगा। अब ये विकास गिलास निकाल के देखें, ये ये गेट द्वार दिख रहा है आपको, इस पूरे देश में अयोध्या में आपने देखा होगा मंदिर बना, पूरे देश में एक अलग लहर हुई।
बुधनी की बात करेंगे, मुद्दों की बात कर रहे हैं तो आप मुख्य मुद्दे बताइए, आप तो पत्रकार हैं, जमीनी हकीकत समझते हैं।
यहाँ मूल बात ये रही है कि जिस जो विपक्ष है कांग्रेस का, उसने कभी भी यहाँ के सत्ता पक्ष को यानी अंकुश लगाने का जो काम करता है विपक्ष, वो उन्होंने नहीं लगाया, जिसके कारण एक तरफा जो है गाड़ी चलने लगी।
एक तरफा गाड़ी चलने लगी। लेकिन अब इस एक तरफा गाड़ी के पहिए जिनके जिस पर गाड़ी चलती थी उन पहियों में अंतर आया, क्योंकि पहिए मतलब उम्मीदवार में अंतर आया है। आप कह रहे हैं कि इतना सब कुछ हुआ नहीं है, तो फिर जनता आपको पसंद क्यों नहीं करती है? हर बार बीजेपी को क्यों जिता देती है?
देखिए, यहाँ की जनता जो है सर्वप्रथम मुख्यमंत्री को वोट करती है, ना कि भाजपा को। और दूसरी बात मैं कहूँ, आप यहाँ किसी भी एक व्यक्ति से पूछ लीजिए, बुधनी विधानसभा में बुधनी के अंदर आप खड़े हैं, रोजगार के मामले में, महिला अत्याचार के मामले में, चाहे वो रेलवे अंडरपास हो, निरंतर लोगों की मृत्यु हो रही है। अंडरपास होता पिछले पाँच बार, पाँच बार से पाँच बार उद्घाटन हो गया। लेकिन
सवाल है ये, ये बड़ी बात है, रेलवे की बात, रेलवे की बात बड़ी है, लेकिन सवाल सबसे बड़ा सवाल ये है, बुधनी कौन जीतेगा? कौन जीतेगा बुधनी? अरे बताएंगे ना आप लोग, जताएंगे ना।
कमल ही।
रमाकांत भार्गव, रमाकांत
रमाकांत भैया, रमाकांत,
कमल, कमल,
रमाकांत, रमाकांत भार्गव, रमाकांत भार्गव।
राज
पटेल, पटेल।
कौन जीत रहा है बुधनी?
कमल।
है? कमल?
कमल।
तो तुम तो यहाँ खड़े हुए कह रहे सब राजकुमार पटेल कांग्रेस के।
नहीं नहीं, इधर
कौन जीत रहा है?
राजकुमार पटेल, राजकुमार पटेल, राजकुमार पटेल।
कौन जीतेगा बताइए, कौन जीतेगा बेटा, कौन जीतेगा? आप तो वोट डालोगे नहीं, बताइए कौन जीतेगा?
राजकुमार पटेल।
राज, राजकुमार पटेल जीतेगा।
कांटे की टक्कर।
कौन जीत रहा है?
कांटे की टक्कर।
कांटे की टक्कर है, कांटे की टक्कर है, ये मिल इनको लग रहा है कांटे की टक्कर, कांटे की टक्कर,
कांटे की टक्कर है, कांटे की टक्कर।
जीतेगा मगर रमाकांत भार्गव।
बीजेपी जीतेगी।
कांटे की टक्कर क्यों है बताइए?
दोनों ही पक्ष अपने अपने चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और लाखी जनता।
कांटे की टक्कर क्यों है? आप तो वरिष्ठ है, बताइए।
कांटे की है, दोनों को आपस में लड़ रहे हैं और भार्गव जी निकल रहे हैं।
हाँ। जलवा किसका है?
हैं?
जलवा किसका है यहाँ पर?
जलवा भार्गव जी का है।
हाँ।
हाँ।
जलवा, जलवे की बात हो रही है।
लोग बैठे नहीं, जे अंदर से काम कर रहे हैं कांग्रेस को, जे
आ, ये बड़ा आरोप है, बड़ा आरोप है कि आप कांग्रेस के लिए काम कर
ला, लाडली बहनों के भैया चुनाव जीतेंगे, जिन्होंने पूरे देश में महिलाओं को सम्मान, जिन्होंने पूरे देश में महिलाओं को सम्मान दिया है।
कैमरे में बोलिए।
अब हर प्रदेश के लोग, हर प्रदेश की सरकार महिलाओं के खाते में पैसे डाल रही है।
देखिए, यहाँ तो यहाँ पे सबसे पहले मैं विदिशा से हूँ मैं, और यहाँ पे विदिशा से मैं पहले मैं जहाँ तक निकल रहा था इसलिए debate देखिए आपकी रुक गया हूँ मैं।
हाँ,
लेकिन लेकिन मैं, मैं आज से बीस पच्चीस साल पहले जब शिवराज जी मुख्यमंत्री, दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री थे,
लेकिन लेकिन बड़ी बात है, बड़ी बात है,
जब दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री थे तो ये जंगल राज था जहाँ पे लाइट कभी आती नहीं थी।
दिग्विजय सिंह के बारे में कह रहे हैं जंगल रास्ता, लेकिन शिवराज बड़े हैं या कमल बड़ा है?
कमल, कमल बड़ा है, कमल, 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 कमल।
इस चुनाव में बुधनी के बारे में बात कर रहा हूं सिर्फ मैं।
मैं बोलूं क्योंकि कांग्रेस के लोगों को जो बोल रहा है कम, राजकुमार जीतेंगे, बेचारे को कितने बार हरवाएंगे, चारों तरफा से लड़वा लिया, अभी मेन चुनाव में हार के बैठे और यहाँ से फिर हरवा रहा है।
जनता यहां पर भी है, यहां पर भी है, और ये लोग वो हैं जो गली नुक्कड़ पर बैठकर चर्चा करते हैं। माहौल
माहौल तो गर्म है इस बार, और इस बार चुनाव लग भी रहा है उन्नीस सौ तिरानवे के बाद कि यहाँ पर
हाँ, माहौल गर्म है, लेकिन आप बहुत शांत है, ठंडे लगा रहे हैं, क्यों?
नहीं नहीं, माहौल गर्म है और इस बार चुनाव लग रहा है कि चुनाव हो रहा है।
हाँ,
इसके पहले क्या होता था कि जब मुख्यमंत्री चुनाव लड़ते थे तो सामने वालों को भी।
चुनाव जैसा चुनाव लग रहा है, चुनाव जैसा चुनाव है,
जैसा कि सभी को पता है कि भाजपा का गढ़ है बुधनी, तो इसीलिए भाजपा ही जीतेगा, कुछ भी हो जाए।
क्यों जीतेगी बीजेपी?
बीजेपी ने काम कराया है यहाँ पर।
ठीक है, ठीक है, लौट रहे हैं, लौट रहे हैं, लेकिन अब सवाल यही है, जिन मुद्दों की बात है उसको भी समझेंगे। इतना सन्नाटा क्यों है भाई, क्यों सन्नाटा है?
राजकुमार हाथ का पंजा चुनाव चिन्ह।
जय हो नर्मदा मैया की, जीतेंगे राजकुमार भैया।
इधर आऊंगा मैं और जाऊंगा, बीच में जाऊंगा, बीच में जाना है मुझे। आप बताइए, मुद्दे बताइए, मुद्दे
बीजे बीजेपी अगर देख ले रामायण का इतिहास तो अपने आप को समझ में आ जाएगी कि क्या है राम राम।
क्या करते हो?
जी मजदूरी मजदूरी।
हाँ।
देखिए, मैं सिवनी मालवा से हूँ और नर्मदा जी के दर्शन करके निकल रहा था। आपका प्रोग्राम देखा, बहुत शुभकामना। मैं ये इतना ही कहना चाहूँगा, हाथी पालो घोड़े पालो पर मुगालता मत पालो।